हम देखते हैं बोरिया कैनन पर एक फायर अटाक करता है कैनन उसमले को अपने औरा की मदस से जहल पा रहा था और बच जाता है बोरिया उससे काफी इंप्रेस हो जाता है गोकु वेजीटा और पिकलो भी कैनन के नए पावर को देखकर बहुत इंप्रेस थे दूसी तरफ हम देखते हैं एरकन, गौर्गो और एवरडॉन उनके सामने जो तलवार था वहाँ एक डीमन अपेर हो जाता है जिसके प्रेसंस से एवरडॉन, गौर्गो और आरकन को एक प्रेशर फील होने लगता है जिससे वो जुग जाते हैं एवरडॉन बताता है, यह वही है, इस ताकतवर तलवार का वील्डर, दी ग्रेट डीमन वॉर्यर लॉर्ड, कहा जाता है कि इसे कोई भी किंग आफ एवरिफिंग नहीं हरा पाया था आरकन कहता है, हमें यह सब पता है, यह सब बात करके वक्त बरबाद मत करो, और सोचो इसे कैसे हराना है, क्योंकि यह बहुत ताकतवर है गौर्गो कहता है, बॉस, हमें इसके ताकत को लड़ाई करके परखना होगा फिर गौर्गो उस डीमन लॉर्ड पर एक पावरफुल ब्लास से हमला करता है, वो डीमन लॉर्ड उसके अटैक को डॉज भी नहीं करता और जेल लेता है और उसे कुछ भी नहीं होता, सभी ये देकर बहुत हैरान हो जाते है आरकन कहता है, तुम्हारे अटैक्स इस पर काम भी नहीं कर रहे हैं, हमें कोई और रास्ता ढूनना होगा फिर हम देखते हैं, एवरडॉन कहता है, एक बार मैं कोशिश करके देखता हूँ और फिर एवरडॉन भी उस दीमन लॉर्ड पर एक बलास्त अटैक करता है, लेकिन उस दीमन को कुछ भी नहीं होता आरकन समझ चुका था कि उसे अपनी चाल चलनी होगी, तब ही हम देखते हैं, आरकन गॉर्गो और एवरडॉन को एब्सॉप कर लेता है जिसके बाद आरकन उस दीमन लॉर्ड से लड़ने के लिए रेडी हो जाता है दूसी तरफ हम देखते हैं, ग्रैन्ट प्रीस्ट को होश आ चुका था गोकु उससे कहता है, एई ग्रैन्ट प्रीस्ट, बोर्या ने तुम्हारे अंदर उसके मल्टिवर्स के ड्रैगन बॉल्स को सील कर दिया है क्या तुम उन्हें समन कर सकते हो? ग्रैन प्रीस्ट हैरान हो जाता है और कहता है क्या ये उसने कप किया वो बोरिया हमेशा से मुझे धोका देना चाहता था मैं उसे नहीं छोड़ूँगा तब ही विजीटा कहता है बोरिया की चिंता मत करो और ड्रैगन बॉल्स को हासिल करने के लिए हमारी मदद करो वैसे भ तुम्हारे पास इसके लिए भी कोई प्लान था ग्रैन प्रीस्ट शर्मिंदा हो जाता है और माफी मांगता है मैं जानता हूँ मैंने गल्ती की मैंने गलत किंग ओफ एवरिटिंग का साथ दिया मुझे जनो सामा को नहीं मारना चाहिए था लेकिन हम ये सब ठीक कर सकते है मेरे पास एक रास्ता है फिर हम देखते हैं कैनन को जो कहता है बोरिया मैं तुम्हें जिन्दा रहने नहीं दे सकता हूँ तैयार हो जाओ मैं तुम्हें एक ही वार में खत्म कर दूँगा बोरिया हसता है और कहता है बिल्कुल सेयन तुम कोशिश कर सकते हो परंत में तुम शोक्ड रह जाते हैं, बोरिया बताता है मैं अपनी ताकत से सूरिय की शक्ती को हारनेस कर सकता हूँ और उसकी घर्मी को तो तुम कभी भी भी नहीं जिल पाउगे कैनन कहता है, बस तुम देखते जाओ बोरिया, मैं तुम्हें कैसे खत्म करता हूँ इसके बाद हम देखते हैं कैनन एक powerful blast से बोरिया पर attack कर देता है जो बोरिया के साथ clash करने लगता है बोरिया थोड़ा struggle करने लगता है कैनन भी पूरा जोर लगाने लगता है और आखिर में कैनन का attack जीच जाता है और बोरिया प्लानेट के core में चला जाता है और वहाँ खत्म हो जाता है सभी ये देखकर बहुत खुश हो जाते हैं दूसी तरफ हम देखते हैं आरकन के powers बहुत बढ़ चुके थे वो कहता है मैंने तुम्हारे बारे में बहुत सुना है लेकिन मेरे पास ज्यादा समय नहीं है चलो ये सब जल्दी खत्म करते हैं डीमन लॉड कहता है तुम्हें पर बहुत घमंड है ये तो अच्छी बात है अगर तुमने मुझे हरा दिया तो मेरे सारे powers तुम्हारे हो जाएंगे फिर तुम सभी मल्टिवर्स के सबसे powerful being बन जाओगे पर देखते हैं तुम मुझे हरा पाओगे या नहीं आरकन कहता है मैं ये सब जानता हूँ और मैं तुम्हें बता दू मैं तुमसे ज्यादा powerful हूँ तो तुम मुझे हराने में ध्यान दो और बच कर दिखाओ क्योंकि तुम्हारे powers तो मैं हासिल करके रहूँगा इतना कहकर आरकन उसके पर एक ब्लास्क कर देता है जिससे पूरा जमीन डिस्ट्रॉई हो जाता है दीमन अब मुझे कोई भी नहीं रोक सकता है और फिर वो वहाँ से चला जाता है जहां हमारे सभी वारियर्स थे आरकन को देखकर गुकू वजीटा पिकलो और कैनन बहुत हैरान हो जाते हैं ग्रैंड प्रीस भी बहुत हैरान था और कहता है क्या ये तो आरकन है और इसके पावर से ही नीचे जमीन में किरा देता है गोकू कहता है वेजीटा नहीं फिर हम देखते हैं कैनन आरकन को देखकर बहुत गुसा हो चुका था और कहता है आरकन आखिर तुम मेरे सामने फिर से आही गए मैं तुम्हें जिन्दा नहीं छोड़ूँगा इतना कहकर कैनन आरकन पर अटैक कर देता है पर आरकन उसके existence को ही erase कर देता है सभी ये देखकर बहुत हैरान हो जाते हैं Grand Priest कहता है Goku, Vegeta क्या तुम लोग Ultra Instinct का इस्तमाल कर सकते हो Goku बताता है हाँ Grand Priest फिर Grand Priest समझाता है आरकन Ultra Instinct जैसे power को erase नहीं कर सकता है मैं उसका इस्तमाल करना चाहिए Goku कहता है हम ऐसा कर तो सकते हैं पर मुझे नहीं लगता हम अकेले इसका सामना कर पाएंगे और Vegeta से कहता है हेई Vegeta हमें fuse करना चाहिए तब ही हम इसका मुकाबला कर पाएंगे Vegeta कहता है मैं जानता था तुम यही कहोगे वैसे तो मुझे यह करना पसंद नहीं है लेकिन मैं भी यही सोच रहा था इसके बाद हम देखते हैं Goku और Vegeta fusion डांस करते हैं और Gogeta बन जाते हैं हम देखते हैं Gogeta अपने Ultra Instinct form में था और कहता है तो आरकन हम है Gogeta तुम्हारा मुकाबला हम से होगा अब मरने के लिए तैयार हो जाओ हम देखते हैं Gogeta तुरत आरकन पर अटैक करने जाता है और उसे एक जोरदार पंच देता है आरकन पीछे जाता है और फिर खुद को समहाल कर वापस Gogeta की तरफ बढ़ता है Gogeta खड़ा ही रहता है और उसे ललकारता है आरकन के सामने आते ही Gogeta उसके मुव पर एक जोरदार पंच देता है Gogeta फिर उसे एक जोरदार पंच देता है जिससे आरकन दूर जाकर गिरता है हम देखते हैं Gogeta आरकन के उठने का वेट कर रहा था क्योंकि वो जानता है आरकन ऐसे ही मरने वाला नहीं है आरकन खुद को समालता है और सोचता है ये तो बहुत कमाल है अब मुझे फाइट करने में और भी मसा आएगा गोजीटा कहता है क्या हुआ आरकन? क्या तुमने हार मान ली? अब तयार हो जाओ मेरे सबसे powerful attack को जेलने के लिए इसके बाद हम देखते हैं गोजीटा spirit bomb तयार करने लगता है इसे देखकर grand peace समझ गया था कि इस multiverse में इतनी ताकत नहीं है कि उनका spirit bomb इतना powerful हो जाए जो आरकन को खतम कर पाएगा तभी हम देखते हैं grand priest हेर सारे portals open करने लगता है ताकि वो सभी multiverse के warriors से ताकत मांग सके ताकि गोजीटा का spirit bomb और powerful हो सके हम देखते हैं grand priest portals open करने के बाद सभी को बताने लगता है कि सभी ताकतवर warriors मेरी बात ध्यान से सुनो हम बहुत ही जरूरी लडाई कर रहे हैं जिस पर सभी multiverse का अस्तित्व टिका हुआ है और इस लडाई में साथ देने के लिए तुम अपने हाथ उठा कर अपनी ताकत हमें सौपो तभी हम ये लडाई चीत पाएंगे हम देखते हैं सभी multiverse के warriors इस चीज को सुनते हैं और समझते हैं और सभी अपने powers देने के लिए हाथ उठा देते हैं फिर हम देखते हैं गोजीटा का spirit bomb और powerful होने लगता है हम देखते हैं आरकन उस attack को देखकर बहुत घबरा चुका था तभी गोजीटा spirit bomb को उसकी तरफ launch कर देता है ग्रैंड प्रीज गोजीटा की तारीफ करता है और फिर हम देखते हैं ग्रैंड प्रीज जेलो के powers का यूज करके transform कर जाता है और आरकन को पकड़ लेता है ताकि वो इस attack से बच कर ना भाग सके और फिर हम देखते हैं गोजीटा वहां से पिकलो को लेकर disappear हो जाता है इसके बाद हम देखते हैं आरकन गोजीटा के इस attack से पूरी तरह से खत्म हो जाता है गोकु और विजीटा अलग हो जाते हैं पिकलो कहता है तुम लोगों ने तो कमाल कर दिया पर अब Grand Priest कहा है तभी उनके सामने Grand Priest appear होता है गोकु उससे पूछता है Grand Priest तुम जिन्दा हो मुझे लगा था तुम भी आरकन के साथ खत्म हो गए Grand Priest बताता है अगर मेरे पास जनसामा के पावर्स नहीं होते तो शायद मैं मर ही जाता मैंने उनके सारे पावर्स का यूज कर लिया जिसकी मदद से मैं बज गया इस पे वेजीटा कहता है हमें सब कुछ नॉर्मल करना होगा इसके लिए तुम लोगोंने क्या सोचा है Grand Priest बताता है हम ऐसा कर सकते हैं हमारे पास सभी Dragon Balls है हम सभी Dragon Balls को कमबाइन करके एक Dragon को समन कर सकते हैं और Wish मांग सकते हैं Grand Priest अपने अंदर के Dragon Balls को समन करता है जो बोरिया ने उसके अंदर सील कर दिया था कोकु, वेजीटा और पिकलो भी बाकि Dragon Balls को उसे दे देते हैं फिर सभी Dragon Balls के मिलने से Omega Shenron बहार आता है जो उन्हें Wish मांगने कहता है गोकु Wish करता है कि Multiverse 2 और 4 को छोड़ कर बाकि Multiverse को Revive कर दिया जाए और Multiverse 1 और 3 को Merge कर दिया जाए और Zeno को भी जिन्दा कर दिया जाए और उनके सभी परिवार और दोस्तों को भी Dragon उनके Wish को पूरा कर देता है जिससे एक तेज रोशनी होती है और Dragon वहां से कायब हो जाता है तब ही हम देखते हैं Zeno गोकु के पीछे अपेर होता है गोकु बहुत खुश हो जाता है सब कुछ नॉर्मल हो जाता है फिर कुछ समय बाद हम देखते हैं कि गोकु अप खेतों में काम कर रहा होता है और वो भी सिर्फ चीची के कहने पर क्योंकि अगर गोकु काम नहीं करेगा तो वो गोटेन की पढ़ाई और अपने परिवार के बागी सारे खर्चे कैसे समालेगा और फिर इसके बाद हम देखते हैं कि गोकु अपना काम खतम करके घर की तरफ जाने लगता है और जैसे ही गोकु घर पर पहुँचता है हम देखते हैं चीची घर पर खाना बना रही होती है और गोटेन अपना स्कूल का होमबग कर रहा होता है चीची गोकू से कहती है तुम बिल्कुल सही वक्त पर आये हो गोकू अब हम सभी लोग साथ में बैट कर खाना खाएंगे चीची के ऐसा कहते ही हम देखते हैं कि गोकू जल्दी से फ्रेश होकर सभी के साथ खाना खाने के लिए बैट जाता है और अपना खाना खतम करने के बाद हम देखते हैं कि गोकु बुलमा से मिलने के लिए जाता है ताकर रिखिते हैं कि जैनोसामा अपने पैलेस में फ्यूचर जैनोसामा के साथ बहुत ही interesting topic पर बात कर रहे होते हैं वो लोग Goku को अगला King of Everything बनाने की बात कर रहे होते हैं और उनके ऐसे सोचने का reason Power of Tournament के अंदर ही दिख गया था क्योंकि Goku एक ऐसा mortal था जिसने Ultra Instinct को अचीव किया था और उसने Gods को भी सरपास कर दिया था और एक बहतर training के साथ Goku एक और भी strong being बन सकता है और शायद अगला King of Everything भी बन जाए इसके बाद हम देखते हैं प्रेजन जेनो सामा कहते हैं ऐसा लगता है गोकु को अगला King of Everything बनाना चाहिए तब ही future जेनो सामा कहते हैं तुमने सही कहा मैं भी बिल्कुल ऐसा ही सोच रहा था अगर गोकु यहां हमारे साथ रहेगा तो हम लोग भी उसके साथ खेल पाएंगे कितना मज़ा आएगा है ना तब ही present जेनो सामा कहते हैं तुम बिल्कुल सही हो मैं जाकर ये बाते Grand Priest को बताता हूँ ऐसे कहकर जेनो सामा Grand Priest को बलाते हैं फिर इसके बाद हम देखते हैं जेनो सामा के पास Grand Priest आते हैं और पूछते हैं जी जेनो सामा बताईए आपको क्या चाहिए जेनो सामा कहता है Grand Priest यूनिवर्स 7 से जल्दी कनेक्ट करो और वीज को बोलो गोकु को लेकर जल्दी से यहां आए क्योंकि हम दोनों उससे बहुती जरूरी बात करना चाते हैं इसके बाद हम देखते हैं जेनो सामा के कहने के बाद Grand Priest वीज से कनेक्ट करता है और उसे सारी बाते बता देता है कि उसे अब क्या करना है Grand Priest की सारी बाते सुनने के बाद वीज अर्थ पर जाता है और गोकु को जैनो सामा के पैलेस पे लाता है गोकु वहाँ पहुँचता ही कहता है अब क्या हो गया अब जैनो सामा को मुझसे क्या चाहिए कहीं उन्होंने मुझे किसी और टूर्नमेंट के लिए नहीं बुलाया इतना कहने के बाद ग्रैन्ट पばीष गोकु को जैनो सामा के पास ले जाने लगते है आगे हम देखते है कि जैनो सामा गोकु को देखते ही बहुत खुश हो जाते है और गोकु इन से पूछता है है जैनो सामा तो बताओ आपने मुझे यहां क्यों बुलाया है यह सुनते ही प्रेजेंट के जनो सामा कहते हैं हमने मिलकर यह डिसाइड किया है कि हम तुम्हें New King of Everything बनाने वाले हैं इधर सब लोग यह बात सुनकर बहुत ही जादा हैरान हो जाते हैं लेकिन सबसे जादा हैरानी होती है गोकु को वो कहता है क्या यह आप क्या कह रहे हो क्या आप मजाग कर रहे हैं मैं New King of Everything फिर गोकु के दिमाग में कुछ बाते चलने लगती है कि कहीं यह मेरे साथ ज्यादा समय बिताने के लिए तो यह सब नहीं कह रहे हैं तभी गोकु पूछता है क्या सच में आप लोग मुझे New King of Everything बनाना चाते ह और यह बात हम अच्छे से जानते हैं कि तुम फ्यूचर में बहुत अच्छे King बनोगे गोकु बहुती नर्वस होकर कहता है यह सब बहुती अचानक हो गया मुझे तु कुछ भी समझ नहीं आ रहा है कि अब मैं क्या कहूं फिर जैनो सामा कहते हैं तुम्हें अब सिर्फ Grand करने की कोशिश करता है यह सारी बाते सुनने के बाद गोकु समझ जाता है कि वह अगर King of Everything बन जाता है तो वह सभी Mortals को बचा सकता है वह उन सभी की रक्षा कर सकता है ताकि वह सभी लोग अपने परिवार को कभी न खोए कुछ देर सोचने के बाद गोकु अचानक से मुस जरू होगी तब तक के लिए तुम अपने यूनिवर्स में जा सकते हो इसके बाद हम देखते हैं गोकु बहुत ही खुश होता है और सभी को बाई बाई बोल के अपने यूनिवर्स चला जाता है और यहां हम देखते हैं गोकु के सारे दोस कैपसुल कॉप पे होते हैं वह गोकु मुस्कुराते हुए कहता है तुम्हें पता है मैं जन उसामा के पैलस में गया था और उन्हें ने मुझे ये कहा कि वो मुझे किंग आफ एवरिटिंग बनाने वाले हैं। तबी वेजीटा अचानक से गुस्सा होकर कहता है केकर ओठ तुम फिर मुझे से आगे हो गए। फिर गोकु कहता है वेजीटा तुम गुस्सा मत करो तुम ही बताओ अब मैं इस पर क्या कर सकता हूँ। लेकिन तुम लोग चिंता मत करो मैं तुम सभी से मिलने के लिए बार ट्रेनिंग करनी थी फिर अगले दिन हम देखते हैं गोकु ये सोचता है कि वो एक अच्छा किंग बनने की पूरी कोशिश करेगा और अब वो दिन फाइनली आ जाता है जब गोकु ग्रैन प्रीस के साथ ट्रेनिंग करेगा गोकु अपने कपड़े बदल कर ग्रैन प्रीस वाले कपड़े पहन लेता है और उनकी ट्रेनिंग शुरू होती है तभी गोकु अपने बेस स्टेट पर ग्रैन प्रीस के तरफ फुल स्पीड में बढ़ता है और उन पे अटैक करने की कोशिश करता है लेकिन गोकू के स्पीड को Grand Priest बहुत इसली ट्रैक कर लेते हैं लेकिन गोकू बिना रुके Grand Priest पर लगातार वार किये जा रहा था तभी Grand Priest गोकू पर हमला करते हैं और गोकू थोड़ा दूर जाकर गिरता है तभी गोकू वापस आकर बड़ी सी स्माइल के साथ कहता है Grand Priest मैंने जितना सोचा था आप उससे कई ज़्यादा ताकतवर है गोकू की ये बात है सुनकर Grand Priest कहते हैं गोकू तुम ट्रांसफॉर्म क्यों नहीं हो रहे इस पर गोकू कहता है मैं अपने बेस फॉर्म पे ही अपने पावर को इंक्रीज करना चाहता हूँ Grand Priest मुस्कुरा कर कहता है तो ठीक है ट्रेनिंग को जारी रखते हैं अब फिर गोकू की ट्रेनिंग चालू हो जाती है गोकू उन पर हमला करना शुरू कर देता है और हमला करते करते गोकू अपने ब्लू ट्रांसफॉर्मेशन में ट्रांसफॉर्म हो जाता है और उन पर अटैक करने लगता है अब गोकू ये महसूस करता है कि उसके पहले के हमले से अब के हमले में काफी जादा स्पीड और पावर होती है कुछ देर ब्लू फॉर्म में फाइट करने के बाद गोकु ब्लू फॉर्म के साथ कायो केन का यूस करने लगता है और हम देखते हैं कि जितना टाइम गुजर रहा था गोकु की पावर उतनी जादा बढ़ते जा रही थी और उन्हें लड़ते लड़ते 30 मिनट से भी जादा हो चुकी है फिर ग्रैन प्रीस कहते हैं चलो गोकु अब थोड़ा आराम करते हैं इसके बाद हम देखते हैं थोड़ी देर आराम करने के बाद वो दोनों ट्रेनिंग फिर से कंटिन्यू कर देते हैं गोकु कई सारी नई टेकनीक्स को सीख लेता है और हम देखते हैं कि गोकु पलग जपकते ही अलग-अलग यूनिवर्स में जा पा रहा था तबी हम देखते हैं गोकु कहता है ये कैसा एसास है ऐसा लग रहा है कि मेरे अंदर असीम शक्ती आ चुकी है मेरी ताकत बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है इसके बाद हम देखते है Grand Priest बहुत ही खुशी के साथ कहते है लगता है आप अब पूरी तरह से तयार हो चुके है गोकु सामा ये सुनकर गोकु हैरानी के साथ कहता है क्या गोकु सामा? Grand Priest मुसकुराते हुए कहते है हाँ गोकु सामा अब से मैं आपको गोकु सामा ही बुलाने वाला हूँ गोकु कहता है Grand Priest आपको मुझे ऐसे बुलाने की कोई जरुवत नहीं है लेकिन कोई बात नहीं अगर आप मुझे ऐसे ही बुलाना चाते है तो फिर गोकु अपने मन मन में ये कहने लगता है कि अब वक्त आ गया है कि मैं अब पूरी मल्टिवर्स का King of Everything बनूँगा मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा एक अच्छा King बनने की फिर उसके बाद हम देखते हैं कि सारे के सारे Gods और Being Zenisonama के Palace में मीटिंग के लिए प्रिपेर कर रहे थे और हम देखते हैं Tournament of Power में जितने भी powerful योधा थे Zenisonücke के Palace में उस मीटिंग में मौझूद होते हैं और वहीं दूसी तरफ हम देखते हैं Goku को जो की नए सूट में मीटिंग में अपेर होता है और कहता है ये ताकत तो कितनी लाजवाब है और सबसे लाजवाब बात ये है कि मैं अल्टरा इंस्टिंग को अपने बेस फॉर्म में ही यूज़ कर सकता हूँ वो भी बिना किसी दिक्कत के तभी हम देखते हैं गोकू के अटेंशल के लिए गोकू को सामने बुलाता है गोक से मिलने के लिए बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं गोकू एक बड़े से स्माइल के साथ कहता है आपका बहुत बहुत शुक्रिया ग्रैंड प्रीस्ट मुझे बताने के लिए ग्रैंड प्रीस कहते हैं आपका बहुत बहुत सागत है गोकू सामा ये बात कहकर ग्रैंड प्र कर Grand Priest और बाकियों का वेट कर रहे थे तब ही हम देखते हैं Grand Priest, Present Zeno Sama और Future Zeno Sama वहां आ जाते हैं उन्हें देखकर सभी लोग जुग जाते हैं इसके बाद Grand Priest कहते हैं आप सभी का यहां आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया इसके बाद Zeno Sama कहते हैं आप सभी के यहां आन की और इशारा करके कहते हैं और अब आप सब के सामने हैं New King of Everything Son Goku Sama तब ही हम देखते हैं गोकु अपने New Form और नए Outfit में सब के सामने आता है गोकु को वहां देखकर सभी लोग काफी हैरान हो जाते हैं और कहने लगते हैं यह तो वही योदा है जिसके लिए Tournament of Power हुआ था अब वो हमारा New King of Everything है तब ही हम देखते हैं कॉलिफला कहती है क्या सच में यह हमारा New King of Everything है मुझे बिल्कुल भी भरोसा नहीं हो रहा है वहीं दूसरी तरफ चामपा भी कहता है यह तो नामुम्किन है और Lord Beerus भी चौक जाते हैं और वीज से पूछता है हे वीज क्या तु है सौन गोकु वो तो अब बहुत ही जादा ताकतवर हो चुका है है ना काबा सप्राइज जो कर कहता है गोकु New King of Everything है यह तो सच में एक सपने की तरह है तब ही गोकु अपने पावर को जरा सा इंक्रीज करता है सब लोग उसके फॉर्म के साथ Mastered Ultra Instinct को देखकर बहुत ही ज़्यादा सप्राइज हो जाते हैं आखिर यह कैसी ताकत है मेरा पूरा शरीर तो डर से काप रहा है कॉलिफला यह सारी बाते गोकु की पावर को देखकर कह रही थी गोकु अपने चहरे पर एक स्माइल रखके कहता है Hello Everyone आप सभी लोग कैसे है Gods, Angels, Kaioshin और सभी Warriors आप चि इतना ही आप सभी लोग अब अपने अपने यूनिवर्स में जा सकते हैं, फिर हम देखते हैं सब अपने अपने यूनिवर्स चले जाते हैं, यह सोचकर कि यूनिवर्स 7 का एक Warrior अब हमारा King of Everything है, मीटिंग के कुछ वक्त गुजरने के बाद हम देखते हैं, गोकु यूनि अब वो अचानक जीरेन और तोपो के सामने आकर खड़ा हो जाता है, इसके बाद जीरेन देखता है, वो कोई और नहीं, वो गोकु है, इसके बाद गोकु कहता है, हे जीरेन तोपो, तुम लोगों को दुबारा देखकर अच्छा लगा, गोकु को अचानक देखकर तोपो अपने घुटनों पर बैट जाता है और कहता है गोकु सामा आप यहां तोपो को ऐसे करते हुए देख गोकु काफी हरान हो जाता है गोकु थोड़ा कन्फ्यूज होकर कहता है मुझे अभी इसकी आदत नहीं है शान्त हो जातो पो तुम्हें ऐसा करने की जरूरत नहीं है इसके बाद मागरीटा बहुत ही रिस्पेक्ट के साथ कहती है गोकु सामा आपको देखकर काफी अच्छा लगा आपका हमारे यूनिवर्स में आना कैसे हुआ उसके बाद गोकु कहता है मैं तो बस तुम लोगों से मिलने के लिए आया था लेकिन मैं तुम लोगों को ट्रेनिंग करते हुए देखा तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा मुझे आशा है कि बाकी सारे यूनिवर्स के योध्दा भी अपने पावर्स को इंक्रीज कर रहे होंगे इसके बाद जीरेन कहता है गोकु सामा टूर्नमेंट ओफ पावर के बाद हम हर दिन ट्रेनिंग कर रहे हैं ताकि हम हमारी यूनिवर्स की रक्षा कर सकें। इसके बाद गोकु स्माइल के साथ कहता है बहुत ही बढ़ियां जिरेन, हमेशा अपने यूनिवर्स की रक्षा करना। इसके बाद हम देखते हैं, वो लोग कुछ देर तक बाते करते हैं और फिर गोकु उन्हें बाई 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 बोलकर वहाँ से चला जाता है और हम देखते हैं, ग्रैंड प्रीस पैलेस में होते हैं और वो गोकु से पूछते हैं, आप कहा गये थे गोकु सामा इसके बाद Grand Priest कहते है चिंता मत करिये गोकु सामा ये कोई दिक्कत की बात नहीं है इसके बाद गोकु सामा आप बताए आप मुझे क्या कहना चाते है इसके बाद गोकु कहता है कैसा रहेगा अगर हम यूणिवर्स 6, यूणिवर्स 7 और यूणिवर्स 11 के बीच एक टूर्नामेंट कराएं लेकिन बिना ये शर्ट करे कि अगर कोई भी यूणिवर्स आरेगा तो उसके यूणिवर्स को मिटा दिया जाएगा इसके बाद ग्रैंट प्रीस मुस्कुराते हुए कहता है ये उतना भी बुरा आइडिया नहीं है और जैनो सामा ये जानकर बहुत खुश होंगे इसके बाद गोकु कहता है तो ठीक है मैं बिल्कुल इसी तरह से शांती बनाये रखने की कोशिश करूँगा हर यूणिवर्स के अंदर भले ही इसमें मेरी जान क्यों न चली जाए और हम देखते हैं गोकु ये सारी बाते बिना जाने कह रहा था क्योंकि वो बिल्कुल भी नहीं जानता था कि फ्यूचर में उसके साथ क्या होने वाला है